कौन आपको बहुत याद कर रहा है इस समय? दिल से चुनिए कोई एक नंबर। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब खुश होंगे, सेहतमंद होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है आज का कि आपको इस समय कौन याद कर रहा है, कौन आपको इतना ज़्यादा मिस कर रहा है और क्यों याद कर रहा है। तो आपके सामने स्क्रीन पर आपको नंबर्स दिखाई दे रहे हैं। आप उसमें से जो भी नंबर आपको ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है आप उसको चुन लीजिए। सबसे पहले दोस्तों अपनी आँखों को बंद करके आप ईश्वर से प्रार्थना करें कि वो आपको सही नंबर चूज़ करने में मदद करे ताकि आप अपनी रीडिंग देख सकें और आपको अपनी सही रीडिंग मिल जाए, आपको सही मैसेज मिल जाए इस वीडियो के माध्यम से। तो चलिए, आपने चुन लिया होगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ अगर आपका दिल करे तो। आपने अगर चुना है वन नंबर के पाइल को तो उनकी रीडिंग देख लेते हैं। सबसे पहले क्या कह रहे हैं टैरो कार्ड आपके लिए। फ्रेंड्स, टैरो कार्ड यही बता रहे हैं कि अभी आपके दिल के करीब कोई आपका बहुत क्लोज फ्रेंड है जो आपको बहुत याद कर रहा है। जी हाँ, वो इतना क्लोज़ है, आप दोनों का बहुत क्लोज़ रिलेशनशिप है। वो मेल भी हो सकता है, फीमेल भी हो सकता है। कोई रीज़न है जिसलिए वो आपको बहुत याद कर रहे हैं। आप दोनों का रिलेशन बहुत आ, कहना चाहिए बहुत गहरा है। जब भी किसी को एक को प्रॉब्लम होती है तो दूसरे को एहसास हो जाता है। बस वैसा ही कुछ है कि उन्हें शायद आपकी प्रॉब्लम का एहसास हो रहा है या तो फिर वो किसी प्रॉब्लम में है। अगर वो प्रॉब्लम में है और आपको नहीं बता पा रहे हैं तो सिचुएशन कुछ ऐसी भी हो सकती है। तो फ्रेंड्स, आपके जो क्लोज़ फ्रेंड हैं जो आपको बहुत अपने दिल से चाहते हैं और बहुत क्लोज़ हैं, आप दोनों का रिलेशन बहुत गहरा है, इतना गहरा है कि आप लोग अपने पेरेंट्स से पहले एक दूसरे को याद करते हैं और अपनी बातें शेयर करते हैं और ऐसा सोच रहे हैं अभी वो आपके बारे में कि आप अगर होते उनके आसपास तो वो शायद इतना लोनली फील नहीं करते, इतना अकेलापन महसूस नहीं करते। हो सकता है कोई बड़ी ऐसी समस्या आ गई है कि वो आपको बहुत याद कर रहे हैं दिल से और उन्हें ऐसा लग रहा है कि आप अगर आसपास होते उनके तो शायद इस मुसीबत में वो नहीं फंसते और वो बच जाते, या तो फिर अगर आप उनके आसपास होते तो शायद उन्हें ज़्यादा स्ट्रेंथ मिलती है। अभी बहुत वीक फील कर रहे हैं वो खुद को। तो दोस्तों, जो भी आपके करीब हैं वो आपको बहुत याद कर रहे हैं। क्यों याद कर रहे हैं ये भी बताया। या हो सकता है दोस्त कि आपके जो दोस्त हैं वो इसलिए आपको याद कर रहे हैं कि उन्हें कुछ एहसास हो रहा है कि आप शायद किसी मुसीबत में हैं या आपकी प्रॉब्लम की वजह से आप दोनों का इंट्यूशन इतना स्ट्रॉन्ग है कि उन्हें कुछ एहसास हो रहा है। तो अगर आपकी बहुत दिनों से बात नहीं हुई है तो आप सबसे पहले काम करें, उनसे बात कर लें। हो सकता है कि वो आपको दिल से याद कर रहे हैं, भले ही वो आपसे कुछ ना कह पा रहे हों, लेकिन जब आप उनसे पूछेंगे तो वो आपसे अपनी प्रॉब्लम शेयर करेंगे और बताएंगे कि वो आपको क्यों याद कर रहे थे। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों कि आपको क्या करना है। आपके जो फ्रेंड हैं आप उनसे बात कर लें और अगर वो मेल हैं या फीमेल हैं, जो भी हैं, वो आपको बहुत पसंद करते हैं, वो आपको बहुत मिस करते हैं। अब बात कर लेते हैं साइन और एलिमेंट की। तो सबसे स्ट्रॉन्ग जो साइन है वो है कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, Pisces, Cancer, Scorpio, Taurus, Virgo, Capricorn, वृषभ, कन्या, मकर राशि बहुत स्ट्रॉन्ग है। अब बात कर लेते हैं डेट ऑफ बर्थ की। तो आपके पर्सन की डेट ऑफ बर्थ या आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है फोर, फोर्टीन और ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी सेवन। दोस्तों उनकी डेट ऑफ बर्थ हो सकता है, डेट बर्थ मंथ हो सकता है अगस्त, नवंबर और मई। चलिए, तो आपको समझ में आ गया होगा। अब बात कर लेते हैं अब बात कर लेते हैं सेकंड वाले पाइल की कि कौन आपको इतना मिस कर रहा है। दोस्तों आप जानना चाहते हैं तो हम आपको बता दें, टैरो कार्ड यही बता रहे हैं कि अभी आपकी फैमिली में कोई है जो आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहा है। हो सकता है आपके पेरेंट्स हों, उन्हें आपकी बहुत चिंता हो रही है। हो सकता है अभी वो आप उनसे उतनी बात नहीं कर रहे हैं, आप उनसे नाराज़ हैं किसी बात को लेकर, या तो फिर आप बहुत केयरलेस पर्सन हैं और इसलिए उन्हें इतनी चिंता हो रही है कि कहीं आप अपना ख्याल रख रहे हैं, नहीं रख रहे हैं, आप किस तरह से हैं, आप ठीक तो हैं, आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। ये बातें उनके मन में आ रही हैं। तो अभी आपके पेरेंट्स जो हैं, हो सकता है आपके फादर आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं क्योंकि आप उनसे उतनी बात नहीं कर रहे हैं, डेली आप उनसे फ़ोन लगाकर बात नहीं करते हैं, तो किसी भी बात को लेकर आप उनसे अपनी नाराज़गी शो कर रहे हैं और इसीलिए उन्हें अंदर ही अंदर आपकी बहुत याद आ रही है। वो आपको बहुत मिस कर रहे हैं। उन्हें ऐसा भी लग रहा है कि आप ठीक तो है ना, आप कहीं बाहर आए हैं, ऐसा लग रहा है अपनी फैमिली से अभी आप दूर हैं, डिस्टेंस है आपकी फैमिली के साथ आपका अभी, और किसी जर्नी पर आए हैं या तो फिर आप किसी काम से आए हैं, या आप स्टूडेंट हैं तो आप बाहर रह के पढ़ाई करते हैं या जॉब करते हैं, आप फैमिली के साथ नहीं हैं। ऑप्शन नंबर टू के लिए मुझे यही लग रहा है कि आप अपनी फैमिली से अभी दूर हैं और आपकी फैमिली में कोई आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहा है। आपके पेरेंट्स भी हो सकते हैं या आपके ग्रैंड पेरेंट्स भी हो सकते हैं जो आपको दिल से याद कर रहे हैं।
तो दोस्तों, आप जो भी आपको बहुत याद कर रहा है, अगर आप किसी बात पर नाराज़ हैं तो आपको एक बात कह दें कि अपने पेरेंट्स से नाराज़ रह के आप उन्हें और दुखी कर रहे हैं, तो आप उनसे बात कर लीजिए और वो हमेशा आपके भला ही चाहते हैं, आपकी भलाई के लिए कुछ कहते हैं। अगर वो हमेशा आपको कुछ समझाते हैं, कोई समझाइश देते हैं और आपको पसंद नहीं आती है, उनके सजेशन आपको नहीं अच्छे लगते हैं, लेकिन इस दुनिया में सबसे ज़्यादा प्यार आपके पेरेंट्स ही आपको दे सकते हैं। और कहते हैं ना कि कोई भी रिश्ता जब आप बनाते हो तो उसके लिए आपको पे करना होता है, लेकिन एक माँ बाप ऐसे हैं इस धरती पर जो हमेशा बहुत प्यार देंगे आपको, आपसे चाहेंगे कि नहीं कभी कुछ, वो सिर्फ यही चाहेंगे कि आप अच्छे से रहें, आपकी खुशियों का ख्याल रखते हैं वो हमेशा। तो आप उनसे नाराज़ ना हों या आप उनसे बात नहीं कर पा रहे हैं, आप बिज़ी हैं, कुछ भी हो सकता है, तो आप उनसे बात कर लीजिए और उन्हें बहुत अच्छा लगेगा। अपने माँ बाप को आप दुखी करके आप खुद भी दुखी ही होंगे, आपको खुशियाँ नहीं मिलेंगी। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो ख्याल रखिए अपना और उनका जिनसे आप बहुत प्यार करते हैं। जय माता दी, जय श्री कृष्णा। अब बात कर लेते हैं पाइल नंबर थ्री की। जिसने भी चुना है पाइल नंबर थ्री, उनके लिए क्या कह रहे हैं टैरो कार्ड। फ्रेंड्स, आपने चुना है पाइल नंबर थ्री को और आप जानना चाहते हैं कि वो कौन है जो आपको बहुत मिस कर रहा है इस समय, तो आपको बता दें दोस्तों कि कि वो वही है जिसे आप दिल से चाहते थे और आप दोनों के बीच बहुत अच्छा रिलेशन चल रहा था। आपके पर्सन आपको अभी बहुत मिस कर रहे हैं क्योंकि अभी आप दोनों बात नहीं कर रहे हैं, आपने अभी उनसे बात करना बंद कर दी है। कोई रीज़न है, कोई लड़ाई झगड़ा हुआ है, या तो फिर आप कहीं बाहर चले गए हैं, या तो फिर वो बाहर चले गए हैं। आप दोनों के बीच डिस्टेंस आ गया है, अभी दूरियाँ बढ़ गई हैं और वो आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। हो सकता है उन्होंने आपकी कहीं से पुरानी तस्वीर देख ली, या तो फिर आपकी प्रोफाइल चेक कर रहे हों, आपके पुराने मैसेज देखे हैं, कहीं ना कहीं वो आपको ऐसा कुछ टच में आया है, आपका दिया हुआ गिफ्ट देख लिया उन्होंने, या उनकी यादें अभी ताज़ा हुई हैं, सडनली उन्हें कुछ ऐसे आपका जिक्र किसी ने कर दिया हो सकता है, या तो फिर आपके नाम जैसा कोई उन्हें नज़र आ गया है, किसी ने नाम पुकारा और उन्हें सडनली आपकी याद आई, अचानक से अभी उन्हें बहुत याद आ रही है आपकी। और एक बात बता दें आपको दोस्तों कि वो आपसे मिलना चाहते हैं और बहुत स्ट्रॉन्गली आपके लिए कोई एक्शन लेना चाहते हैं। वो ऐसा सोच रहे हैं कि अब वो आपसे दूरी नहीं रखना चाहते। उनको ऐसा भी लग रहा है कि वो आपके लिए कोई ऐसा एक्शन लें और अब आपके साथ कोई कमिटमेंट करें।
ऐसा आपके पर्सन को लग रहा है और आप भी उन्हें बहुत याद कर रहे हैं। आप इसीलिए ये रीडिंग देख रहे हैं क्योंकि आपको भी उनकी याद आती है और आप भी चाहते हैं कि रीयूनियन हो जाए, आप लोग फिर से मिल जाएं। अगर आप अलग हो गए हैं, अगर आप दूर हैं तो आप चाहते हैं आपकी ये दूरियां ख़त्म हो जाएं। तो आपको बता दें दोस्तों कि वो भी यही चाहते हैं। अब आपको इतना ज़्यादा मिस कर रहे हैं, बहुत स्ट्रॉन्गली वो ऐसा सोच रहे हैं कि अब आपके पास आ जाएं अभी और अभी आपसे ढेर सारी बातें करें। हो सकता है वो अगर अभी नहीं आ पा रहे तो वो फ़ोन लगाएं, आपको मैसेज करें, कुछ ना कुछ उनका मैसेज ज़रूर आने वाला है आपके लिए। और आपके जो पर्सन है वो बहुत जल्द आपके लिए कोई ऐसा स्ट्रॉन्ग एक्शन लेने वाले हैं, आपके फेवर में लेने वाले हैं। आपके रिश्ते को वो बहुत इम्पोर्टेंट समझते हैं अपने खुद के लिए, अपनी लाइफ के लिए। और अब वो आपके साथ कोई कमिटमेंट करेंगे या तो फिर एक रीज़न ये भी यहाँ पर नज़र आ रहा है कि आपके जो पर्सन हैं हो सकता है बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं है, वो फाइनेंशियली बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं है और अभी वो कुछ लाइबिलिटी उनके ऊपर है, कुछ ऐसी जिम्मेदारियां हैं जिस वजह से वो तुरंत ही आपके लिए कोई एक्शन नहीं ले पा रहे, क्योंकि वो चाहते हैं थोड़ा सा स्टेबल हो जाएं अपनी लाइफ में, अपन पैसा कमा लें अपने जॉब से या किसी भी जो भी वो करते हैं, बिजनेस करते हैं, जॉब करते हैं, इसीलिए वो थोड़ा सा रुके हुए थे। लेकिन वो याद बहुत कर रहे हैं, बहुत इमोशनल हो रहे हैं आपको याद करके। तो आपको समझ में आ गया होगा। I hope आप अगर उनका मैसेज आता है तो आप उनको रिप्लाई ज़रूर दीजिए। अगर उन्होंने कोई गलती की है तो उन्हें बहुत रिग्रेट है और वो आपसे माफ़ी भी मांगना चाहते हैं। जो भी है बहुत जल्द आपको उनका मैसेज आएगा, उनका कोई कॉल आएगा और आपके सामने सारी पिक्चर क्लियर हो जाएगी। I hope आपको समझ में आ गया होगा। जय माता दी, जय श्री कृष्णा। अब बात कर लेते हैं फोर नंबर की, जिसने भी चूज़ किया है फोर नंबर का पाइल, उनके लिए टैरो कार्ड क्या मैसेज लाए हैं दोस्तों। बता दें आपको कि जो आपके दिल के सबसे करीब है और रिसेंटली आपका उनसे बातचीत करना बंद हुआ है, कुछ झगड़ा हो गया है, हो सकता है वो आपके हस्बैंड या वाइफ हो सकते हैं, या तो फिर वो आपके एक्स हो सकते हैं, या तो फिर आपकी फैमिली में आपके भाई बहन भी हो सकते हैं। आपका उनसे झगड़ा हुआ है रिसेंटली, किसी बात को लेकर, कोई गलतफहमी को लेकर आप दोनों की बातचीत बंद हो गई है। कोई जो आपके दिल के बहुत करीब है और अभी आप दोनों के बीच बिल्कुल भी बात नहीं हो रही है, वही आपको बहुत मिस कर रहा है। अब वो कौन है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, पर हम कंडीशन बता देते हैं कि वो आपको क्यों मिस कर रहे हैं। तो रीज़न यही है कि आपके बीच जो भी अनबन हुआ है, जो भी गलतफहमी हुई है, तो उन्हें बहुत बुरा लग रहा है। बहुत प्योर कनेक्शन है, आप लोग बहुत अच्छे से एक दूसरे से दिल से जुड़े हुए हैं और अभी जब आप बात नहीं कर रहे हैं तो उन्हें रह रह के आपका ख्याल आ रहा है, उन्हें ऐसा लग रहा है कि क्या ऐसा हो गया इतना जो हम दोनों ने बात करना बंद कर दी, क्योंकि रिश्ते इस तरह से ख़त्म नहीं होते हैं। और जो दिल से जुड़े रिश्ते होते हैं वो तो छोटी मोटी लड़ाई झगड़े से उनमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो और स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं। इसीलिए उनका आपसे जो कनेक्शन है बहुत स्ट्रॉन्ग है और वो आपसे दूर रहकर आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। उनको ऐसा लग रहा है कि जो भी बात है हम बात करके उसको सुलझा सकते हैं, क्योंकि कोई गलत फहमी है आप दोनों के बीच आ गई है और आप दोनों को अब ऐसा लग रहा है कि वो गलतियाँ थीं, कुछ आपकी तरफ से हुई, कुछ उनकी तरफ से हुई। अगर हम बैठ के बात करेंगे तो दोनों सही समझ सकते हैं कि किसकी गलती है और बातचीत को हम शुरू कर सकते हैं। तो बात वही है कि वो हो सकता है या तो फिर बहुत ज़्यादा किसी प्रॉब्लम में फंस गए हैं और उन्हें आपकी बहुत ज़रूरत महसूस हो रही है, क्योंकि जिसका रिश्ता दिल का होता है उसे एहसास हो जाता है कि आज मेरा पार्टनर या आज मेरा करीबी, आज मेरा चहेता किसी मुसीबत में है। तो हो सकता आप किसी प्रॉब्लम में हैं तो वो बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं आपको, या तो फिर वो किसी प्रॉब्लम में हैं और आपको दिल से याद कर रहे हैं। तो आपका फ़र्ज़ है आप उनसे बात कर लीजिए। दोस्तों, आपके जो पर्सन हैं, आपके हस्बैंड या वाइफ हो सकते हैं, या जो भी आपके दिल के बहुत करीब है, जिससे आपकी बातचीत अभी नहीं हो रही है, उनको ऐसा लग रहा है कि वो आपसे बात करें बहुत जल्द, कैसे करें, किस तरीके से करें, वो वही सोच रहे हैं, रास्ते ढूंढ रहे हैं कि आपसे बात हो जाए तो कैसे भी करके वो आपके साथ अपना रिश्ता खोना नहीं चाहते हैं। और आपको बता दें, उनको ऐसा भी लग रहा है कि अगर अगर आपसे झगड़ा नहीं हुआ होता तो अभी वो आपके साथ अच्छे से टाइम एंजॉय कर रहे होते, टाइम स्पेंड कर रहे होते, और पता नहीं किस गलतफहमी की वजह से हमारे बीच झगड़ा हो गया। मतलब एक पछतावा है उनको मन ही मन। अब वो गलती आपकी भी हो सकती है या उनकी हो सकती है, या हो सकता है आप लोगों का ईगो बीच में आ गया है कि आप लोग एक दूसरे को सॉरी नहीं बोल पा रहे हैं। जो भी है आपको समझ में तो आ गया होगा कि कौन आपको याद कर रहा है और क्यों याद कर रहा है। तो दिल के रिश्ते ऐसे नहीं टूट जाते हैं। आप उनसे बात करें, आप उनसे बात करके अपनी जो भी बात है, जो भी इशू है वो खुलकर बताएं, वो ज़रूर समझेंगे। आप दोनों बहुत समझदार इंसान हैं, पर बहुत ज़्यादा समझदार होना भी कभी-कभी मुसीबत का कारण बन जाता है। बस वही हो रहा है। आप कुछ भी ना सोचें, कोई क्या कहेगा ये सब भी नहीं, बस अपने प्यार के लिए आपको एक कदम तो बढ़ाना ही चाहिए। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। ख्याल रखें अपना और उनका जिन्हें आप बहुत प्यार करते हैं। जय माता दी, जय श्री कृष्णा।
Dear, अब बात करते हैं पाइल नंबर फाइव, जिसने भी चूज़ किया है उसके लिए क्या मैसेज लाए हैं टैरो कार्ड। कौन है जो आपको बहुत याद कर रहा है, बहुत मिस कर रहा है इस वक्त? दोस्तों, ये एक टाइमलेस रीडिंग है, आप जब भी इस वीडियो तक पहुँचे तब आपसे ये रेजोनेट होगा। तो आपने चुना है पाइल नंबर फाइव को और आपको हम बता दें कि वो जो आपको बहुत मिस कर रहा है उसके साथ आपका इंटरकास्ट इशू है शायद, और या तो फिर एज डिफरेंस। एज डिफरेंस बहुत स्ट्रांगली यहाँ पर दिख रहा है और एज डिफरेंस की वजह से ऐसा कई सारे लोगों को मन में एक संकोच रहता है, मन में एक हेजिटेशन रहता है कि आपके जो पर्सन हैं वो आपका साथ दे पाएंगे, नहीं दे पाएंगे आगे फ्यूचर में, आप उनके साथ आगे बढ़ें ना बढ़ें, बहुत कन्फ्यूज़न होता है। तो वही उनकी भी मन की स्थिति है, उनको भी इतना कन्फ्यूज़न है अभी कि क्या किया जाए, क्या करें क्या ना करें। वो आपको खोना नहीं चाहते, वो आपके साथ एक ऐसा रिश्ता महसूस करते हैं कि जैसे वो ये इस जन्म का नहीं कई जन्मों का रिश्ता है आप दोनों का, और वो आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, वो आपसे शादी करना चाहते हैं, लेकिन उनकी जो फैमिली है या तो फिर उनके जो बहुत क्लोज़ रिलेटिव्स हैं वो आप दोनों के रिश्ते के ख़िलाफ़ हैं और वो नहीं चाहते कि आप उनकी लाइफ में आएँ, आपके साथ वो आगे बढ़ें अपनी लाइफ में, कोई भी वो आपको कमिटमेंट दें, आपसे शादी करें, एंगेजमेंट करें, आपके साथ रिलेशन रखें। इससे बहुत से लोग हैं जो आप दोनों का रिश्ता तुड़वाना चाहते हैं, इसीलिए आपके पर्सन जो है अभी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न की कंडीशन में हैं और उन्हें समझ नहीं आ रहा वो क्या करें, क्योंकि वो तो सिर्फ आपके साथ ही आगे बढ़ना चाहते हैं, आपकी जगह वो किसी और को दे भी नहीं सकते अपनी लाइफ में, क्योंकि आपके साथ ही उन्हें ऐसा महसूस होता है कि जैसे उन्हें दुनिया की सारी खुशियाँ मिल गई हैं, बस अब इसके बाद और कुछ भी नहीं चाहिए। देखिए, आपके जो पर्सन है बहुत समझदार हैं, हर चीज़ समझते हैं, हर परिस्थिति को समझते हैं और इसीलिए उनको ऐसा लग रहा है। वो नहीं चाहते कि आप भी कभी मुसीबत में पड़ें। लेकिन देखते हैं ना, वो कभी ऐसा होता है इंसान दिल के हाथों मजबूर हो जाता है, हालात के हाथों मजबूर हो जाता है। तो बहुत सी मजबूरियाँ ऐसी हैं जो वो खुलकर आपको नहीं बता पा रही हैं, बहुत सी ऐसी बातें हैं जो वो आपसे शेयर नहीं कर पा रही। वो किससे कहें कि उनकी फैमिली इस रिश्ते के ख़िलाफ़ है, आपका दिल टूट जाएगा, इसलिए वो आपका दिल नहीं तोड़ना चाहते, वो आपको दुखी नहीं करना चाहते। और दूसरी तरफ उनका दिल आपके बिना टूट जाएगा, वो ये भी नहीं चाहते। वो नहीं चाहते कि आप उनके जीवन से चले जाएं, उनकी ज़िंदगी से चले जाएं, इसलिए वो बहुत कन्फ्यूज़न की स्थिति में हैं, लेकिन आपको बहुत याद कर रहे हैं। जब भी वो फ्री होते हैं बस उनके दिमाग में एक यही लड़ाई चलती रहती है कि वो क्या करें क्या ना करें। दिल कहता है कि आपके पास सब छोड़कर चले जाएं और दिमाग ऐसा करने नहीं देता। बस यही कंडीशन है। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि आपकी जो पर्सन है वो क्या चाहते हैं आपसे। तो फ्रेंड्स, आपको आज की रीडिंग कैसी लगी हमें ज़रूर बताइए कमेंट करके। साथ ही चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके, लाइक करके, शेयर करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं। और अपने कमेंट बॉक्स में ईस्ट का नाम ज़रूर लिखें। जय माता दी, जय श्री कृष्णा ज़रूर लिखें। जय माता दी।